अस्सलाम वालेकुम students, my name is Hafiza Zafar. Welcome to my YouTube channel video short lecture by Hafiza Zafar. तो कैसे सब स्टूडेंट्स, उम्मीद करती हूँ सब खैरियत से होंगे। तो स्टूडेंट्स, आज मैं आपके साथ इंग्लिश 301 का लेसन नंबर 35 जो कि Final term के लिए है, Final term का syllabus है, वो आज आपके साथ शेयर करूँगी। इसके इंपॉर्टेंट जो टॉपिक्स हैं वो आपके साथ डिस्कस करूँगी। तो आपने क्या करना है कि लेक्चर की वीडियो को स्टार्ट से लेके एंड तक देखना, ठीक है। आप देखेंगे आप ही का फ़ायदा होगा, ठीक है। तो अब जो है इंशाअल्लाह ताला मैं सारे लेक्चर जो है टाइम से ही बनाती जाऊंगी, आपको कोई भी शिकायत का मौका नहीं आएगा, ठीक है। थोड़ी सी बिज़ी थी लेकिन अब जो है मैं थोड़ी सी फ्री हो गई हूँ एक्चुअली, तो अब आपको लेक्चर जो है टाइम से ही मिल जाया करेंगे इंशाल्लाह। तो अगर तो आप मेरे चैनल पर न्यू हैं तो जल्दी से पहले चैनल को सब्सक्राइब कर दें, साथ में जो बेल आइकन पे ऑल का ऑप्शन होता है उसको भी क्लिक कर दें, ठीक है। इससे ये होगा कि मैं जितने भी लेक्चर अपलोड करूँगी किसी भी सब्जेक्ट के, तो आपको बार बार यह पूछना नहीं पड़ेगा कि मैम इस बुक के बना दिए लेक्चर या इसके कितने रहते हैं या व्हाटएवर जो भी है, ठीक है। तो उसका नोटिफिकेशन आपको खुद ब खुद आ जाया करेगा। तो हम टाइम नहीं वेस्ट करेंगे, लेक्चर की वीडियो इंशाल्लाह शॉर्ट ही होगी और आपको समझ भी आएगी। तो आपने लेक्चर के साथ जो है जुड़े रहना है, अच्छे से इसको वीडियो को स्टार्ट से लेके एंड तक वॉच करना है। क्लियर स्टूडेंट्स? कुछ ऐसे होते हैं वीडियो स्टार्ट हुई होती है, आ, मतलब कहीं और देखते हैं, बुक रखी होती है पास, अपने मोबाइल हाथ में होता है, लेक्चर स्टार्ट है जी, तो लेक्चर को वॉच नहीं करना अच्छे से, ध्यान कहीं और रखना, फिर कहना हमें बाद में समझ नहीं आई, फाइनल में जा कहते हैं हमें हमसे पढ़ा नहीं गया ये तो वो, ठीक है, जो भी उनके लेम एक्सक्यूजेज होते हैं। तो आप जो है अपना टाइम जो है उसको मैनेज किया करें। अच्छा, लेसन नंबर 35 है रिज्यूम एंड एप्लीकेशन लेटर। ये एप्लीकेशन लेटर का तो आपको पहले भी पता होगा, ठीक है, अगर नहीं भी पता तो इधर आपको पता चल जाएगा। ये जो रिज्यूम है ये दिस इज़ न्यू थिंग, ठीक है, ये एक नई चीज़ है, इसमें हम पढ़ेंगे, ठीक है। तो जो 30, 31, 32 वाले जो लेक्चर हैं उनमें मोस्टली बिजनेस रिपोर्ट के बारे में ही डिस्क्राइब किया गया है। सो मैंने सोचा कि वो तो सेम ही है, इतने ज़्यादा टफ नहीं है, सो यहाँ से क्यों ना आपको नई चीज़ के बारे में बताया जाए। तो आउटलाइंस हम पढ़ लेते हैं, ये क्या है, क्रोनोलॉजिकल रिज्यूम, उसके बाद application letter, third one two type of job letters, कि जॉब लेटर्स जो है उसकी टू टाइप्स कौन सी होती है, ये हमें पता है कि उसकी टू टाइप्स होती हैं, लेकिन कौन सी होती हैं वो हम फर्दर देखेंगे, ठीक है। मोटिवेशनल फॉर एक्शन, अगर हमने कोई एक्शन करना उसके लिए मोटिवेशनल, मोटिवेशन कैसे मिल सकती है, कैसे करेंगे हम, ठीक है। तो ये थी फोर आउटलाइंस। तो अब हम इसको देख लेते हैं। ये क्रोनोलॉजिकल रिज्यूम जो फर्स्ट वाली हमारी आउटलाइन है, अगर क्रोनोलॉजिकल रिज्यूम के बारे में आपको पूछा भी जाता है मोस्टली इसमें इतना ज़्यादा, तो आपने अगर आपको मतलब आप चाहते हैं कि हमारी बहुत अच्छी प्रिपरेशन हो जाए, बहुत अच्छे मार्क्स आएँ, ठीक है, इंग्लिश 301 में, तो यहाँ पे कोई भी इसकी प्रॉपर डेफिनेशन नहीं दी हुई, ठीक है। तो आपने क्या करना है कि आप अगर रिस्क नहीं लेना चाहते तो आप सिंपली गूगल के गूगल पे जाएँ, वहाँ पे जाके क्रोनोलॉजिकल रिज्यूम के बारे में देखें कि क्या लिखा हुआ है, ठीक है। अदरवाइज़ ये इतना इंपॉर्टेंट नहीं है, सो जस्ट आपको यही मैं बताऊंगी जो आपकी बुक में लिखा हुआ है।
अच्छा, क्रोनोलॉजिकल रिज्यूम में सबसे पहले हम अपने नेम के बारे में बताते हैं, ठीक है, फिर एड्रेस, कॉन्टैक्ट नंबर वगैरह देते हैं, फिर ऑब्जेक्टिव अपना लिखते हैं जो भी है, कॉन्टैक्ट एक्सपीरियंस क्या है आपका, उसके बाद नवंबर 2000 टू प्रेजेंट, सितंबर 1998 टू नवंबर 2000, उसके बाद आपकी एजुकेशन या मतलब 1996 से लेकर 1998 तक कितनी थी, फिर 1994 से 1996 तक कितनी थी, ठीक है, ये आपने टू लाइंस में लिखनी है। उसके बाद आपकी पर्सनल डिटेल क्या है वो आप बताएंगे अपने बारे में, उसके बाद लैंग्वेज एंड टेक्निकल स्किल्स के बारे में लिखेंगे। तो ये सारा कुछ होता है किसमें, क्रोनोलॉजिकल रिज्यूम में। यहाँ से कुछ भी नहीं आने वाला आपको, कोई ज़रूरी नहीं है, ठीक है। मेरा काम था एक दफ़ा आपको रीड आउट कर देना। तो यहाँ से जो ज़रूरी चीज़ें हैं वो यहाँ से देख लें आप, क्योंकि मोस्टली शॉर्ट क्वेश्चन आते हैं, लॉन्ग क्वेश्चन आते हैं। What is application letter, define two type of, what is two type of job letter, ठीक है, what is informal formal reports, इस तरह के शॉर्ट क्वेश्चन होते हैं। तो यहाँ से देख लेते हैं एप्लीकेशन लेटर के बारे में। अगर आपको एप्लीकेशन लेटर की डेफिनेशन आ जाती है तो आप क्या करेंगे, whenever you submit your resume accompany it with a cover or application letter to let readers know what you're sending, why you are sending it, and how they can benefit from reading it, because your application letter is in your own style rather than the, uh, shorthand style of your resume. देखें वो क्या रहे हैं कि जब आप कभी कोई भी अपना लेटर या एप्लीकेशन लेटर जो है उसको सबमिट करवाते हैं, ठीक है, तो लेटर रीडर नाउ कि ये रीडर का जानना बनता है कि व्हाट यू आर सेंडिंग, कि आपने क्या सेंड किया है, उसको क्या भेजा है, what you are sending it, और आपने जो इसको भेजा है इससे वो किस तरह से फ़ायदा हासिल कर सकता है, and how they can benefits from reading, तो वो किस तरह से इस रीडिंग करके इसको समझ के किस तरह से पढ़ के फ़ायदा ले सकता है जो आपने इसको सेंड किया, कोई भी डॉक्यूमेंट्स, कोई भी लेटर जो भी आपने लिख के दिया, ठीक है। Because your application letter is in your own style, क्योंकि वो आपने जो अपना लेटर स्टाइल लिखा है, एप्लीकेशन लेटर लिखा है, वो अपनी ही स्टाइल में लिखा है। ओ डब्ल्यू ओ एन का मतलब होता है हमारा खुद का, ठीक है। तो ये एप्लीकेशन लेटर की डेफिनेशन है। अगर आप चाहते हैं कि ये शॉर्ट फॉर्म में हो तो आप सिंपली गूगल के गूगल पे जाके आपने इसको शॉर्ट फॉर्म में अपनी हैंड आउट पे नोट कर लेना है, ठीक है। अब आप ये कहेंगे कि मैम बार बार कहनी गूगल पे जाके ये तो वो बात पता क्या होती है, हमने सिर्फ अपने क्वेश्चन का आंसर देना होता है, ठीक है, जो ठीक हो, चाहे हम आप एक डेढ़ लाइन में या दो लाइन में ही लिखते हैं ना, लेकिन हमारा आंसर करेक्ट होना चाहिए। सो गूगल से इजीली बहुत अच्छे आंसर मिल जाते हैं। यहाँ पे कोई प्रॉपर उन्होंने डेफिनेशन नहीं बताई हुई आपको, सो इस वजह से मैं आपको ये सजेस्ट कर रही हूँ कि आप गूगल से इनके दो डेफिनेशंस कर लेना, ठीक है। बाकी इधर से भी आप थ्री लाइन्स कर सकते हैं। ये वर्ड्स थोड़े से कॉम्प्लिकेटेड है, पेचीदा हैं, तो सो मैंने इसीलिए कहा है। अच्छा नेक्स्ट देख लें, अगर आपको एप्लीकेशन लेटर की डेफिनेशन आती है then you will write whenever you submit your resume accompany it with a cover or application letter to let reader know. अच्छा यहाँ से लेके लास्ट थ्री लाइन्स जो मैंने येलो फॉर्म में हाईलाइट की हुई, क्लियर।
Send your resume and application, ये जो मैंने हाईलाइट किया ये देखिए, क्योंकि आप कहते हैं स्टूडेंट्स के मैम वीडियो लेंथी नहीं होनी चाहिए, शॉर्ट हो, तो फिर आपके सारे हुक्म मानने पड़ते हैं, तो फिर आप भी थोड़ा सा कोऑपरेट करें, ठीक है। अब ये जो हाईलाइट है इसको देखें, the purpose of your resume is to get employer interested. ये क्विज बन सकता है ना, आप भी सकते हैं कि एक जो पर्पज़ है रिज्यूम का उसका क्या मकसद क्या होता है, ठीक है, टू गेट एम्प्लॉयर्स इंटरेस्टेड, कि जो हमारे एम्प्लॉयर होते हैं उनकी दिलचस्पी हासिल करना। क्लियर, ये है एक क्विज, आपने इसको याद रखना है। उसके बाद ये आपने खुद रीड आउट करना है, इसमें कुछ मुश्किल नहीं, मैंने देखा था, स्टडी किया था, तो इसमें कुछ भी क्विज या शॉर्ट क्वेश्चन नहीं बन रहा, ठीक है। तो अभी तक जो है आपने डेफिनेशन याद रखनी है। किसकी डेफिनेशन? जो मैंने अभी आपको ऊपर पढ़ाई है, एप्लीकेशन लेटर की, क्लियर। और एक क्विज। अब ड्राफ्टिंग कवर लेटर, अब ये आपको आ सकता है कि जो ड्राफ्टिंग कवर लेटर होते हैं उसके कौन से थ्री पॉइंट्स हैं या उसके बारे में आप लिखें, ठीक है। Write some point about drafting cover letter, then you will write be specific, ये स्पेसिफिक होते हैं, खास होते हैं। अवॉइड जनरल ऑब्जेक्टिव, जनरल जो ऑब्जेक्टिव्स होते हैं उसे अवॉइड करना चाहिए। Be as clear as possible about the kind of opportunity and industry you are looking for. Clear, बहुत आसान सी वर्डिंग थी, इसको ट्रांसलेट करने का भी कोई फ़ायदा नहीं है, ठीक है। छोटी क्लासेस के स्टूडेंट तो आप हैं नहीं है। उसके बाद make email cover even short है, आपने कोई ईमेल बनानी है, ठीक है, लेकिन वो होनी चाहिए शॉर्टर फॉर्म में, कंसाइज फॉर्म में। अच्छा, when sending a cover letter by email make it a bit shorter than tradition. वो कह रहे हैं कि जब भी आपने कोई ईमेल बना के सेंड करनी है तो आप ज़्यादा से ज़्यादा यही ध्यान रखें कि जो इसकी फॉर्म है वो शॉर्टर होनी चाहिए, मतलब शॉर्ट फॉर्म में होनी चाहिए, लेंथी नहीं होनी चाहिए। Remember email rewards one want the gets very quickly. Aim of highly quality careful, यहाँ से कुछ भी नहीं करने वाला, ठीक है। Two type of job letter, this is very very important short question. इस पूरे लेसन में जो मुझे ज़्यादा सही लगा है, मतलब जो ख़ास बात लगी, अहम जो ज़रूरी है करने वाली, वो यही है, two type of job letter. यही मुझे आउटलाइन बहुत ज़्यादा ज़रूरी लगी है, तो ये मस्ट आपने इस लेसन में से प्रिपेयर करके जानी है, चाहे और इस लेसन में से कुछ याद करें ना करें, आपने इसको ज़रूर करना है। हाईलाइट करने का मतलब ये होता है कि आपकी नज़रों से जो अहम चीज़ है वो कहीं बच के ना जाए, ठीक है। अच्छा जी, पहली बात तो आपको पता होना चाहिए कि जॉब लेटर्स की टू टाइप होती हैं, solicited letters and unsolicited letter, जो कि हम मिड टर्म में कुछ टॉपिक्स में पढ़ चुके हैं इनके बारे में, ठीक है। अगेन ये रिपीट हुआ क्वेश्चन इधर फाइनल के सिलेबस में। Two type of job letters कौन कौन सी होती हैं? दो होती हैं, solicited letters and unsolicited letter. अब इनमें डिफरेंस आ सकता है, तो ये जो अच्छा रीड कर लेते हैं यहाँ से जो येलो में है, ठीक है, येलो में जो मैंने highlight, both solicited and unsolicited letter present your qualification similar. ये क्या करते हैं दोनों की आपकी जो क्वालिफिकेशन होती है उसको सिमिलरली करते हैं, ठीक है। The main difference is in the opening paragraph. इनकी जो ओपनिंग पैराग्राफ है, मतलब इनमें जो खास डिफरेंस है ना, खास फ़र्क है, तो वो ये है। आपको क्वेश्चन आ सकता है what is differentiate between solicited and unsolicited letter, then you will write In a solicited letter you need no special attention मतलब सोलिसाइटेड लेटर जो है उसमें आपको कोई भी किसी भी ख़ास किस्म की अटेंशन की ज़रूरत नहीं होती, किसी भी खास किस्म की तवज्जो की ज़रूरत नहीं होती because you have been invited to apply. Clear? In an unsolicited letter में कहते हैं you need to start by capturing by capturing the reader attention and interest. आपको अगर अनसोलिसाइटेड लेटर की ज़रूरत है, ठीक है, आप इसको कर रहे हैं, तो इसमें जो आपको ज़रूरत पड़ेगी सबसे पहले अपने जो आपका रीडर है उसकी अटेंशन, उसकी तवज्जो और उसकी इंटरेस्ट को कैप्चर करना पड़ेगा। कैप्चर आम वर्ड में इसका जो मीनिंग होता है वो गिरफ्तार करना, कैप्चर करना, ठीक। तो मतलब आपने क्या करना है, आपका जो रीडर है उसकी दिलचस्पी, उसका जो अटेंशन है, उसकी जो तवज्जो है, सबसे पहले आपको वो अपनी तरफ करनी पड़ेगी, सारा फोकस उसका अपनी तरफ करना पड़ेगा, ठीक है। फिर आपका अनसोलिसाइटेड सिंपल सा बहुत ईजी था। या डिफरेंस कि एक में क्या होता है कि आपको अटेंशन की ज़रूरत नहीं होती है और दूसरे में क्या होता है कि आपको अटेंशन की ज़रूरत होती है अपने रीडर की। क्लियर हो जाएगा, कोई मुश्किल नहीं है इसमें। तो ये two type of job letters के मैंने आपको बता दिया। उसके बाद है हम क्या करते हैं, use A I D A approach, focus on your audience. हम अपनी ऑडियंस पर फोकस करने के लिए कौन सी अप्रोच यूज़ करते हैं, A I D A. Clear? Emphasize reader benefits and make sure your style project confidence. ये ए I D A का भी मैं आपको बताती बहुत अच्छे से, लेकिन इंशाल्लाह नेक्स्ट लेक्चर में आपको इसका बहुत अच्छे से बताऊंगी because के टाइम शॉर्ट है और भी बहुत सारे जो है ना काम होते हैं, कोई जॉब भी करता होता है, ठीक है ना, उसकी पर्सनल लाइफ में बहुत ज़्यादा काम होते हैं, बहुत ज़्यादा इंसान बिजी होता है। तो ये ए I D A जो है आपने इसको अब गूगल पे खुद जाके सर्च करना है, इसके बारे में सारा जो है समझना है, ठीक है। इतना तो अपनी ज़ात के लिए आप कर ही सकते हैं, ठीक है। तो ये हम क्या था इसमें, ये एक क्विज था कि हम अपनी ऑडियंस पर अगर फोकस करना चाहते हैं तो उसके लिए क्या होगा कि हम A I D A plan जो है वो यूज़ करेंगे। उसके बाद एम्फेसाइज रीडर बेनिफिट्स, और रीडर के जो बेनिफिट्स होंगे उनको एम्फेसाइज करेंगे and make sure your style project, और आपका जो स्टाइल प्रोजेक्ट होगा उसको हम यकीनी बनाएंगे। क्लियर हो गया। उसके बाद एन अनसोलिसाइटेड कॉन्फिडेंट ओपनिंग। अब ये जो है ना, आप कॉन्फिडेंट का मतलब होता है कॉन्फिडेंस में रहना, ठीक है, किस चीज़ को फुल कॉन्फिडेंस में। अगर आप अनसोलिसाइटेड ओपनिंग लेटर्स लिख रहे हैं, कोई भी एप्लीकेशन लिख रहे हैं, तो आपकी जो वर्डिंग है आपकी उसमें कॉन्फिडेंटली तौर पे वर्ड होने चाहिए आपके सारे, ठीक है। The opening of an application letter capture attention, वही चीज़ है कि इसमें हम अटेंशन जो है रीडर के कैप्चर करते हैं, यही उसकी डेफिनेशन नहीं है और तो कुछ नहीं। बाकी आपने इसमें कॉन्फिडेंस वाली चीज़ें होती हैं सारी, इतना ज़्यादा ज़रूरी नहीं है, ठीक है। बाकी जो मैंने हाईलाइट नहीं की वो students आपने खुद रीड करनी, because के आप ही का कहना है कि आप मैम जो लेक्चर की वीडियो वो शॉर्ट बनाए, सो इसलिए लेक्चर की वीडियो शॉर्ट है और मैं सारा वर्ड टू वर्ड भी ट्रांसलेट नहीं कर सकती। मेन चीज़ें जो है मैं आपको बता देती होती हूँ, ठीक है।
अदरवाइज़ भी आपको समझ ना आए, समझ तो आ जानी चाहिए बिकॉज़ बहुत अच्छे से मैं समझाती हूँ। इससे पहले भी जितने भी लेक्चर्स हुए हैं फिज़िक्स के या फिर इंग्लिश के, सी एस के, उन सब में मैंने वर्ड टू वर्ड एक एक लफ्ज़ करके बताया, ठीक है। तो अब टाइम नहीं इतना होता कि, क्योंकि ये वैसे भी आम से वर्ड हैं, आप लोग कौन से छोटी क्लासेस में कि आपको एक एक लफ्ज़ समझाया जाए। अदरवाइज़ जो मेन मकसद होता है आपका कंसेप्ट क्लियर हो जाए और आपको पता चल जाए कि फ़ाइनल के फाइनल में अगर कौन सा आ जाए तो कैसे हम इसको करेंगे, ठीक है, कौन सा फाइनल के लिए सही क्वेश्चन है, मेन टॉपिक कौन से हैं, तो वो मैं आपको बता देती हूँ। Building interest, sorry building interest and increasing desire, वो कह रहे हैं कि किस तरह से हम इंटरेस्ट तमीर करेंगे, लाएंगे, एंड इंक्रीजिंग डिज़ायर, और डिज़ायर को इंक्रीज़ करेंगे, बढ़ाएंगे। The middle section of an application letter does the following. जो मिडल सेक्शन है एक एप्लीकेशन लेटर का, वो उसमें ये सारी चीज़ें होती हैं। हम समराइज़ करते हैं रेलिवेंट क्वालिफिकेशन, ठीक है, हमारी जो रेलिवेंट क्वालिफिकेशन होती है उसको हम समराइज़ करते हैं। उसके बाद summarise, emphasize your compliments, suggest desirable personal qualities, justify, justify salary requirements, refer to your resume. तो स्टूडेंट्स ये सारी चीज़ें होती हैं, आपने अगर कोई चीज़ किसी चीज़ में इंटरेस्ट पैदा करना है, ठीक है, उसकी डिज़ायर को इंक्रीज़ करवाना है, तो ये सारी चीज़ें जो हैं हम देखेंगे जो मैंने हाईलाइट की हुई हैं, इनको आप फॉलो करेंगे, ठीक है। मे बी ये पेपर में आज ना भी आए, लेकिन ये थोड़ा सा ज़रूरी था सो मैंने हाईलाइट कर दिया, क्लियर। उसके बाद ये सारी चीज़ें जो है आपने खुद पढ़ने वाली है, जस्ट उन्होंने बस रीडिंग के लिए है ये सारा। सोलिसिटेड एप्लीकेशन लेटर वही होती है जो मैंने आपको बताया कि इसमें टेंशन की ज़रूरत नहीं पड़ती हमें, क्लियर। बाकी ये सारा खुद रीड करने वाला है, इसमें कुछ ज़रूरी नहीं है। अच्छा, मोटिवेटिंग एक्शन क्या होता है? The final paragraph of your application, आपकी एप्लीकेशन का जो फाइनल पैराग्राफ होता है हैज़ टू इंपॉर्टेंट फंक्शन, इसके दो अहम फंक्शन होते हैं। फर्स्ट वाला है to ask, to ask the reader for a specific action, कि रीडर से कुछ पूछना उसके खास अमल के लिए, and to make a reply easy, और उसका रिप्लाई जो है ईजी बनाना। ये टू फंक्शंस होते हैं आपके लास्ट वाले फाइनल वाले पैराग्राफ में एप्लीकेशन लेटर में, ठीक है। In almost all cases the action you request is an interview, don't demand it, however try to sound nature natural, ठीक है। तो ये आपका शॉर्ट क्वेश्चन है स्टूडेंट्स, ये आपने मस्ट याद रखना है, इंपॉर्टेंट है, ये अहम है, ज़रूरी है कि आपके जो फाइनल वाला पैराग्राफ होता है उसमें टू पॉइंट्स होते हैं, वो कौन कौन से हैं वो आपको मैंने बता दिए, आपने कर लिए, कर लेने हैं, ठीक है। लेसन काफ़ी लेंथी है फिर मैंने इसको शॉर्ट फॉर्म में बनाया हुआ है। उसके बाद adapting style and approach on culture, the A I D approach is not appropriate for job seekers in every culture. देखिए अपनी याद रखना कि ये अप्रोप्रिएट नहीं होते। उसके बाद guidelines for writing application letter, अगर आपने कोई भी राइटिंग एप्लीकेशन लेटर लिखना है तो उसके लिए क्या गाइडलाइंस होनी चाहिए।
वो ये हैं। पहले ए पॉइंट बनाया हुआ है, फिर ये बी पॉइंट बनाया। ए पॉइंट में थ्री उन्होंने आगे से उसके ऑप्शन बनाए हैं, फिर बी पॉइंट में उन्होंने नाइन टू टेन ऑप्शन बनाए हुए हैं, ठीक है, सॉरी ट्वेल्व। तो इनमें से आपने ये रीड कर लेना है कि अटेंशन सबसे पहले ज़रूरी होता है, और उसमें जो वन टू थ्री पॉइंट्स हैं, open the letter by capturing the reader attention is a business like way, use assembly name source question news, ये सारी आपने चीज़ें इसमें देख लेनी है। और जो बी पॉइंट है उसमें वो टू टू थ्री पॉइंट्स आपने मस्ट याद रखने हैं, ठीक है। तो अगर आपको ये क्वेश्चन आ भी जाता है पेपर में तो आपका डन होगा। उसके बाद ये है सी वाला पॉइंट है एक्शन, जिसमें क्लोजिंग पैराग्राफ होता है। ये भी आपने खुद रीड कर लेना है क्योंकि मैंने किया था, इसमें कुछ भी ज़्यादा ज़रूरी नहीं है, शॉर्ट क्वेश्चन भी नहीं बना और लॉन्ग भी। तो नेक्स्ट लेक्चर जो है हमारा थर्टी सिक्स है, job inquiry letter and interview. इंशाल्लाह नेक्स्ट लेक्चर में आपको इसका कंसेप्ट मिल जाएगा। और ये था आज का lesson, lesson number thirty five English 301 का, जो कि इतना ज़्यादा टफ नहीं था, थोड़ा लेंथी था। और मैं अगेन आपको बता देती हूँ जिसमें करने वाली चीज़ें हैं। Chronological application letter, two type of job letter, इनको आपने मस्ट मस्ट प्रिपेयर करना है, ठीक है। हाँ जी, ये देखें, ठीक है स्टूडेंट्स। तो मैं भी आपको समझ आ गई होगी, कोई इसमें ज़्यादा मुश्किल नहीं थी, ठीक है। तो अगर लेक्चर अपलोड करने में थोड़ा सा लेट हो जाती है तो आप लोग काइंडली थोड़ा सा वेट कर लिया करें, थोड़ा सब्र कर लिया करें, बिकॉज़ के हर कोई बिज़ी होता है। मे बी आप जब स्टूडेंट है, स्टूडेंट्स के साथ साथ और भी बहुत ज़्यादा जो है जिम्मेदारियाँ होती हैं, रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ होती हैं, ठीक है। तो दुआओं में याद रखिएगा, चैनल को मस्त सब्सक्राइब कर दीजिएगा, वीडियो को लाइक शेयर भी कर दीजिएगा। इसका जो टारगेट है वीडियो का वन हंड्रेड लाइक्स हैं, और सब्सक्राइब भी आपने मस्ट करना है और वीडियो को शेयर भी ज़रूर करना है, क्योंकि जो आपके दूसरे फेलोज़ हैं उनका भी फ़ायदा हो सके, ठीक है। आपके पास जितने भी स्टडी ग्रुप्स होते हैं उनमें आप इसको शेयर कर दिया करें इस ऐड को। तो होप्स आपको समझ आ गई होगी। मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में। हाँ जी, और अपने कमेंट जो हैं, मतलब अपने फीडबैक जो है मुझे ज़रूर बताइएगा कि इससे ज़्यादा किस तरह से मुझे बेहतरी लानी चाहिए अपने लेक्चर्स में, जिससे आपका फ़ायदा हो सके, ठीक है स्टूडेंट्स। तो कोई भी किसी किस्म की आपको बात बुरी लगी हो तो उसके लिए सो सॉरी। मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में, तब तक अपना बहुत ज़्यादा ख्याल रखिएगा, अच्छे से तैयारी कीजिएगा। और स्पेशली मेरे आपके लिए एक मैसेज है कि अपने पेरेंट्स की रिस्पेक्ट ज़रूर किया करें, ठीक है, क्योंकि पेरेंट्स हैं तो सब कुछ है, ठीक है। नॉलेज ये नहीं कहता कि हम डिग्रीज़ ले लें, डिग्रीज़ लेके जॉब होल्डर हो जाएं और हमें बात करने की तमीज़ तक ना हो अपने पेरेंट्स से या और भी लोगों से भी, ठीक है। तो फर्स्ट अपना अखलाक अच्छा रखें और अपने पेरेंट्स की इज़्ज़त किया करें, ठीक हो गया। ठीक है जी स्टूडेंट्स, Allah Hafiz, मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में। Take yourself everybody.